जी, hello students, अज, statics दा अपन next lecture करन जा रहे हैं, lecture number 16, chapter करते पैसे अपन third, ते third chapter दा अपना अज, third question करन जा रहे हैं, तो पिछले lecture ज अपना पहले दो questions ते जो basic concept सी ओ कर रहे हैं, chapter दा नाम है जी, any number of forces acting at a point, so, एक question है, forces P minus क्या हूँ, P, P plus क्या हूँ, three forces given है, okay, act at a point, act at a point, underline कर लो, in directions parallel to sides of an equilateral triangle, taken in order, find the resultant, forces कि इंदर act कर देंगा, कर देंगा, एक point देंगा, but एक triangle है, उधियां, sides दे parallel चल देंगा, जसरी के देखो, मैं एक triangle बणाना, वे मेरी एक triangle है, ठीका जी, equilateral triangle है, कहांदा मेनेंगा, कि सारी जड़ियां, sides है, हो, same है, एक triangle है, a, b, c, a, b, c, एक equilateral triangle है, कहांदा मेनेंगा, तो, no sides, same है, जए sides, same है, तो, फिर angle भी, same होंदे, कहांदा मेनेंगा, एक जड़ा interior angle है, एक होएगा, 60 degree, a, b, होएगा, 60 degree, ओके, पूरी straight line, 180 degree angle बढ़ान दिया, इस करक्ति, ए वाला जो angle है, ए angle होगया, 120, ए angle तर्म पता होने चाहिए, एक 60 है, पूरी straight line जड़ी है, 180, 180 जो 60 मैनस करोगे, तो, ए वाला जो angle है, ए होज़ेगा, 120, एदाई, ज फोर्सस किसी तरीके act कर देगा, p minus क्या हो, p e, टे p plus क्या हो, order चे लेनेगा कहनदे, ज़े तुस एदर p, minus क्या हो, force लेने है, यहसे side नो, फिर तानु एदर p लेने पहेगी, एदर लेने पहेगी, p plus क्या हो, taken in order, forces P minus क्याओ P P plus क्याओ parallel to sides of an equilateral triangle taken in order order चे लेनेगा P minus क्याओ then P then P plus क्याओ इनना नों एक point ते एक्ट कराना वो के स्री के कराना वो वी होन समझन दी कौशेच करू आ देखो suppose गरो एक ये होगी एक force में एधर बना देना एक force में एधर बना देना बड़े हित्या ना समझोगे देखो एक force ते एक्ट कराना सारी है force suppose करो वो वाला point वो वा suppose करो P minus क्याओ एस direction नों जा रही है के अन्दा मेनेगा P minus क्याओ force act कर दिया एस line दे along ओके एधर नो P force लग दी पही है के अन्दा मेनेगा एधर साइड होगी एधर फोर्स पी या A, C, A दे along होगी एधर ही एक force नीचे लग दी पही है along A, B वो A वाली होगी P plus क्योग मैं फिर रपीट करदा P minus क्योग नों असी एथे रिप्रेजन्ट कीता इस P नों असी इस force ना रिप्रेजन्ट कीता एधर डाउनवाड force जा रही है A, 2, B वो होगी P plus क्योग वो नग एंगल किनने है वो बड़ेते है ना समझना एंगल देखो एधर 120 एंगल है एधर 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 P force जा रही है P minus क्योग तो P दे जो विएचे एंगल है वो 120 है इस करके एधर एंगल हो गया 120 फिर अग ये देखो फिर उस्तों बाद देखा देखो एधर P force जा रही है एधर P force लग रही है उपर नू C to A इधर नू P force जा रही है A, P plus क्योग जा रही है एधर एधर एंगल 120 ठीक है जी A वाला एंगल के ना 120 एंगल between P and P plus Q 120 A एंगल हो गया 120 Then A वाला एंगल A वी हो गया 120 वैसे भी तो दो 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 लागी रहा होएगा A वाला एंगल A वाला होएगा A वाला एंगल ये वाला होएगा, ये वाला एंगल, ये वाला होएगा फिर विज उसे देख सागा दिया, नीचे नूँ फोर्स लग दी पही है, पी प्लस क्या हो ये पी प्लस क्या हो फोर्स, ये पी माइनस क्या हो P minus Q, P plus Q वाला अंकल 1, 20 इस तरी केसी साड़ी हो, forces और अपा इनुँ solve करना शुरूब करेंगे एसी साड़ी डाइग्राम सब तो पहला सी लिखांगे forces केड़ केड़ियां forces है साड़े को forces P minus Q, P, P plus Q किते एक्ट कर देंगा? acting at O O ते एक्ट कर देंगा, acting at O parallel to parallel to sides parallel to sides of sides केड़ केड़ियां, sides केड़ केड़ियां, parallel to sides, B, C then C, A, then A, B of N, equilateral triangle, A, B, C ठीगा, जी, inner direction दे along, force लाग देंगा, उनना दे parallel B, C दे parallel, A side होगी, C, A दे along, A होगी parallel, A दे along, A पैरल होगी, ते एक्ट दे एक्ट करा देंगा, होड़ एनना दा असी result and find करना, ते आसी suppose कर लेना, साथ तो पहला से suppose करांगे, take axes as shown, take axes as shown, देखो, आपा show कर देगे, axes, इननों सी x-axis लागे, O, x, इननों सी x-axis लागे, O, x, इननों सी x-axis लागे, O, x नो, कहांदा मेने गया, line of action of force P minus के उननों सी x-axis लागे, ते जड़ी perpendicular line है, उननों सी y-axis लागे, लागे, O, K, इननों सी x-axis लागे, O, K, इननों सी x-axis लागे, O, K, उस्तो बाद, एंगल लिखांगे किने कने बढ़ा देगे पागे, forces, So, forces, first force P minus क्यों हो, then force P, then force P plus, क्यों हो, ते इन forces लागे, forces, एंगल किने बढ़ा देगे, पागे x-axis लागे, making angles, angles सांगे, P minus क्यों हो, x-axis 0, जीरो बढ़ा देपाई, 0 degree, then P force क्यों हो, लागे बढ़ा देपाई, x-axis लाग, ये P force, देखो 120, angle बढ़ा देपा जीरो, 120, then P plus क्यों हो, force क्क्यों हो, देखो, ए वाली force P plus क्यों हुँआ, ये से सारा दिखना के x-axis न किने अंगल बन दापया 120 प्लस 120 होगे 240 so 240 with x-axis with x-axis so x-axis दे नाल P माइनस क्यों force 0 अंगल बढ़न दी पही P force 120 अंगल x-axis दे नाल ये वाली force जो P प्लस क्यों force है ये सारा 120 प्लस 120 किने होगे 240 240 अंगल बढ़न दी पही x-axis दे नाल एक चीज़ होगे लिखांगे let r suppose कर लो resultant let r be resultant of forces making angle theta angle theta with x-axis मान लिया के ना तिनना forces दा resultant आ रहा तो x-axis ना theta angle बढ़न दा ये से suppose कर लिया होण जो साड़ा next work किया ओदे चैसी result part लवाँगे अगला work किया होण सी result part लवाँगे थेवरों पड़ी सी जो दुसी chapter स्टार्ट कीता ही कि एक बने resultant दे result part लिखांगे दुझे बने सी force दे result part लिखांगे ओ सेम होना चाहिए दा ओके तो होण अपन लेंड जा रहे हैं result part टेकिंग result part result parts पहला लवाँगे along एक सेक्स दे along ओके resultant दा result part आगया जी आर कॉस थीटा एक सेक्स दे along ले रहे हैं माल लो किते भी हो सकती है एथे असी इदा छो कर सकते हैं माल लो एथे force आ रहे है मिने पाता नहीं किते हैं एंगल थीटा बन दा शो करने जुरूरत नहीं आपा लेख देता है यह सफिचेंट है ठीक है जी तो सड़ा ज़डा एंगल अपक थीटा स्पोस कीता दो दा result part हो गया आर कॉस थीटा सो फर्स्ट फोर्स है पी माइनस क्योँ पी माइनस क्योँ एंगल के ना बढ़ा दी है 0 सो उवा अज़ेगा कॉस 0 पलास सेकंड फोर्स है पी कॉस 120 पलास पी पलास क्योँ कॉस 240 कॉस 01 पी माइनस क्योँ पिलचो 120 ए तुस्सी न si न साइट ते क्यलकुलेट कर सकते हैं रहेगा, साइट ते अपना कैलकुलेट करिए, कॉस 120 कैन बी रिटन एज कॉस ओफ 180-60 ता ट्रिकनोमेटरी बदिया होने चाहिए 180-60 लग साग देया सेकंड कॉदर चाहिए, सेकंड कॉदर चाहिए कॉस negative होंदा, सो कॉस 60 आ गया, कॉस 60 दी वेली होगी, 1 by 2, सो माइनस 1 by 2 आगी, उसों बाद कॉस 240, 240 कैन बी रिटन एज कॉस of 180 plus 60 कैन दा मीनिग या, थार्ड क्वाडरन चाहिए कॉस की होंदा, negative होंदा ठीक है जी, सो माइनस कॉस 60 आजेगा, सो AV वेली आगी, माइनस 1 by 2 सो, पलास P इन्टो 1 by 2 पलास P पलास क्या हो, इन्टो एथे भी माइनस 1 by 2, थे भी माइनस 1 by 2, इन्हों तुसी सिंप्लिफाई कर साकते हैं 2 तुसी लाई साकते हैं एथे आजेगा, 2 P माइनस 2 क्या हो माइनस P माइनस P, थे माइनस क्या हो 2P दे cancel out होगे so answer आगया इस result part दा minus 3 क्यों over 2 so r cos theta दी value आगी r cos theta दी value आगी minus 3 क्यों over 2 वोन बिल्कुल एदें आसी along y axis result part लाँगे वोन मिनू रफ करना पहना क्योंके मेरे को space ती कम ही है तो सी यह देख साथ r cos theta minus 3 क्यों over 2 आया बिल्कुल एदें आसी result part along y axis लाँगे तो जस्ट उसी replace करना cos नो sign देविच और मैं उपरो रफ कर रहे है उपरो पकर देने है रफ हाँच होन एदें आगें taking result part along y axis कि आजेगा r sin theta होगे resultant the result part P minus क्यों फर्स्ट फोर्स सी उए अंगल बनादी सी 0 sin of 0 second force या P उए अंगल बनादी 1 to 1 T then next force या जी P plus क्यों उए अंगल करना बनादी सी sin 240 sin of 240 इना दिया तुसी value side ते calculate कर साख दें sin 120 can be written as 180 minus 60 केंदा मीने गया sin 60 केंदा मीनिंग under root 3 by 2 बेलकुल तुसी एदे calculate कर साख दें 180 plus 60 हो जाणगे 240 वो आजेगा minus sin 60 केंदा मीनिंगा minus under root 3 by 2 second quadrant second quadrant चा sign positive होंदा एदे ये third quadrant third quadrant sign negative होंदा so minus under root 3 by 2 आजेगी value वो अपां put करांगे so sin 00 हो गया plus P into under root 3 by 2 P plus के हो sin 240 minus under root 3 by 2 फिर तुसी 2 एलसीम लाइ सक दें केंदा मीनिंग या तुसी under root 3 by 2 कर लो common एदे रहागे ता डेकोल P minus P ते minus के हो P cancel out हो गे ता डेकोल बच्चया minus under root 3 by 2 क्या हो एता डेको आगी R sin theta दी value ओके R sin theta भी मिल गया ते ता अनू R cos theta भी मिल गया इनना तो उसी result and find कर सागदे आर दी value find कर सागदे आं ते तो उसी theta भी find कर सागदे ओई है असी दो में होनों work जड़े या कम करांगे हाँ जी साथ तो पहला ये जी मेरी equation number first C ये मेरी C equation number second square and add first and second उन्हें तो उसी square and add करोगे कि आजेगा R square cos square theta एदे ही आजेगा R square sin square theta R square cos square R square sin square एदा square करोगे आजेगा 9 over 4 square plus 3 over 4 square ये हो जाणगे 12 over 4 square के अन्दा मेंने गया 3 क्यों square तो इदे सिंप्लिफाइ करोगे तर एको आगया R square into 1 केंदा मीनिक R square दी value आगी सो R आजेगा under root 3 of क्यों ये resultant आगया resultant दी value ता मिलगी magnitude ता मिलगया होण सीधी direction find करांगे theta find करांगे कि angle के ना बन दाविया वह सी होण find करांगे ये मैं कर देना राफ अमीद कर दाँ कि ताननों समझ आगी होएगी जे समझ आगी या ता लाइक वाला बटन प्रेस करोगे तुसी ते नाल दी नाल जे चैनल सब्सक्राइब ने कीता ता चैनल सब्सक्राइब भी कर दियो ता जो ताननों next जड़ी अगली है वीडियो जे आग वो ताननों मिल दिया रहन ते नाल दी नाल तुसी बग्गी स्टूडेंट शेर भी करो ता जो वातो वाद स्टूडेंट दा फैदा हो सके हांच होना होना एक काव तुसी नोड करनी है असी एंगल फाइंड करना कुदेली जेता आर कॉस सीटा थी आर साइन थीटा दोवे पॉस्टर वो होन तुसी डिरेक्ट ही डवाइड करके थीट किस क्वार्टेंट्स वैल्यू लाई कर दी पही है यह तुसी कम जुरूर करना हांच है सब तो पहला मैं गल करा आर कॉस थीटा दी आर दी तसी वैली पॉट कर दांग उपर आई होई है तो वैसे पॉट करन दी जुरूरत भी निक्योंकि असी जब दोवाइड करना उनने कटिया अर्दा सब्सक्वित कर दोः दी जुरूरत नहीं क्योंकि अन्वार्दी वैल्यू पाता काल यहकु लिए कॉस सीटा न तेखो तरनु सारे नूं पता अई थे सारी पॉस्टव हुन देया और ट्रिक्रोमेटर ग्रेश्व पॉस्टव हुन देया अई थे साइन पॉस्टव हुन दा यह थे टैन पॉस्टव हुन दा यह थे कॉस्टव हुन दा यह थे कॉस्टव हुन दा यह थे कॉस्टव हुन दा थान ते और पामागे end निपाड़ा, okay, sin theta भी negative है, sin theta is negative, sin theta भी negative है, आदेखो, और निपाड़ा, आदेखो, पूट कर दोगे, but sin theta भी negative है, ज़ा sin theta भी negative है, तो कहांदा मेन गे होया, और sin कित्थी negative होंदा, इते sin positive है, इते सरी positive है, इते sin positive है, इते सारी positive है, इते sin positive है, so negative होएगा third to fourth, which lies in, either in third or in fourth, दोगान, ज़े तुसी combine कर देए, देखो, third common है, ज़े cost देखे देखे देहा, तावी theta third है लाई कर रहया, ज़े तुसी sign देह देह देहा, तावी theta third है आ तो, कहांदा मेन गे होया, hence मेन पता चाल गया, के theta lies in third quadrant, so third quadrant वे लाई करेगा, इस त्स रिके तुसी पहले check कर लेण जे 2 पॉस्ट वे फे डिरेक्टी डिवाइड कर दो जे एक वी नेक्ट वाजवे फे पहले चेक करना कि केड़े एक वादियरेंच वैलू लाई कर दिया जना चो कॉमन आ रहे है वो उस वादियरेंच वैलू लाई करेगी होड़ इसी डिवाइड करांगे now divide हाँ जी divide 2 by first 2 by first इस्तिक क्यासी find करांगे एदर सी R sin theta first वे सी R cos theta हाँ जी R sin theta सी android 3 by 2 क्या हूँ minus android 3 by 2 क्या हूँ उदर सी minus 3 by 2 क्या हूँ minus ना minus cancel out होगी क्यों ना क्यों cancel होगया 2 ना 2 cancel out होगया दे बचेया की इदर R ना R cancel out होगी इदर बचेया tan theta तो अदर बचेगा ता डेकोल android 3 over 3 कहांदा मीनिंग या tan theta आगया सा डेकोल 1 over android 3 1 over android 3 जै तो सी android 3 ना multiply करो android 3 दे नाल divide कर दे हाँ तो आएगा ता डेकोल 1 by and root 3 1 by and root 3 बेलकुल ठीक है जै ये आगे सा डेकोल किस तरीके जै तुसी एस तरीके लिखो एस तरीके multiply कर दोगे ये 3 दे नाले cancel होजेगा 1 by and root 3 आजेगा होण ये value कि दी है ये होगी 10 of angle 30 दी ये 10 30 दी value होगा 10 30 means चो 30 ही लेक साख दे है 10 30 degree दी value होगा बट ये ता आगया जी 1st quadrant पर सानू चाहिदा थीटा 3rd quadrant तो की करना पहएगा सानू 3rd वेच लेकर जाना पहएगा ओदेले की करोगे 180 पलस 30 लेखोगे 10 जी आपका cancel कर देगे तो साड़े को ओल 180 पलस 30 के ना होगया 210 210 एंगल साड़ा अंसर आ गया resultant n आ एंगल बना रहा 80 force देना आल P minus क्यों force देना जब उसी डाइग्राम देखोगे एक्सेस के नू लेा आर एसी resultant लेा सी थीटा एंगल लेा सी बट के देना आल एक्सेस देना एक्सेस काउंट सी तुसी डाइग्राम देखोगे P minus के वो ओली force दा जब लाइन ओफ एक्सेसस मनें सो थीटा साड़ा 210 आ गया तुसी कुछ कोश्चन करों के ताड़ी answer चेंज हो सकते हैं था कारण आएं कि तुसी ताड़ी मर्जी है कि तुसी किस force नू एक्सेसस कारना किस force नू तुसी एक्सेसस कारना उसाब ना ताड़ा answer आएगा तो इस तरीके answer vary भी कर सकता resultant सेम आएगा यह angle vary कर सकदा क्यों कर सकदा क्योंकि इताड़ डिते डिपेंड करदा कि किस force नो तुसी x-axis force कीता होया हाँ जी एक चीज में दसना चांदा सी कि 1-3 की असी third quadrant लेके गए उन तुसी एक वर clear कर लो first quadrant असी theta ही लेख दे हैं जी second quadrant चले है कि जाना थे नो की करना पेगा 180 माईनस theta करना पेगा जा करला माईनस theta ये स्टिक़ें इसी ही calculate कर दे हैं जीखो 1030 सी तो sofortbasis क्योंकि 30 लेके जाना 180 याड़ करते क्योंकि 60 theta होना चाहिदा सी 3rd वे 4 चाहिदा सो 210 साथ answer आया हो नवास ही करांगे next question so resultant is under 3 by 2 क्या हूँ and making angle 210 मैं लह देना आय थे so resultant is equal to किना आ गया under root 3 क्या हूँ making angle 210 with the force P-Q जा एदा लेक्सा दे तो दा फोर्स केड़ी फोर्स जादा लाइदा लेक्सा देसी 210 10 with the line of action of force P-Q जा इस तरीके भी तुसी mention कर सागदेया हूँ नसी करन जा रहे हैं जी next question इस टाइब देक हो और question कराना ता जो तानों चंगी तरह क्लीर हो जोए एस question एक्विलेटर triangle सी 60-60-60 angle होगे जे ओ ना given होए just on a triangle क्या फेक्स तरीके question करना होँ न करन जा रहे हैं next question यह रहाँ जी सादा next question देक हो उस question देवेचे के इस एक्विलेटर triangle सी था सारे अंगल सी 60-60-60 लहें यस question दे अंदर question बेलकुल सेम हैं बाट forces सेम हैं जस्तरीके पिछले question च पी माइनस क्यों पी प्लस क्या उसी यह थे each force is P बाट यस question दे अंदर triangle बार निस्वन पता केड़ी triangle है जो असे कोई वी triangle बना सकते हैं जो आँ देखो एक में triangle बना रहे हैं तुसी आँ देखो एक में रेको triangle है A B C जे angle नहीं पता आता इन्हों असे A स्पोस कर लें ने angle B वाला angle B हो गया C हो गया दूसरी काल जे A A होएगा Pi minus A 180 minus A A angle B या A angle होएगा Pi minus B A angle C या A angle होएगा 180 minus C जब लेहलो Pi minus C जब लेहलो P order जब लेहलो P order जब लेहलो order जब लेहलो इन्हों इन्हों एक पॉइंट थे active कराना O C जब लेहलो P लेहलो P लेहलो जब लेहलो की करना से इन्हों उसी x-axis पोज कर लेना एक साड़ा की या A x-axis या O A जड़ी force P या O x इसाड़ी होगी x-axis इदे जो perpendicular line होएगी Q होएगी y-axis ठीक है जब लेहलो कर साड़ी होगी y-axis ओके होण जैसी एंगल देखने होण एंगल की बान देपाया बड़ेते आना समझियो A होगया πाई-C कहांदा मीनिंग आ एंगल सारा होगया पाई-C एंगल पाई-C एंगल होगया पाई-A यह पाई-B यह एंगल होगया पाई-B तो सितना नो एड़ करोगया ता डांसर आएगा 360 2 पाई 360 2 तेक चीतन पता किसे भी ट्रेंगल दे जड़े इंटिरियर तेने एंगल जेया ओना दा सम 180 होँदा कहांदा मीनिंग आसाड़े कोल A प्लस B प्लस C पाई होएगा पाई मीज 180 होएगा पाई कहलो चाहे 180 कहलो Sum of interior angles of any triangle 180 जहां तुसी पाई कहलो देखो वर्डिंग पिछले question ना सेम लिखनी है तुसी वर्डिंग एंगल की बन दे पहा है देखो forces साड़े कोल P P P सारी वर्डिंग सेम लिखनी है एंगल की ने बन दे पहा है यह जड़ी force है यह 0 एंगल बन दे पही है ठीक है इमाँ थोड़ा जा लेह देना हां जी लेखी देने आपा forces P P P P is X at O parallel to sides B C C A A B of triangle A B C इस तरी की लिखोगे first line फिर से कमांगे take axis as shown take axis as shown यह लिखोगे फिर लिखोगे forces P P P making angle किनने बना अंदिया पहींगे angle जड़ी first P यह बना अंदिपे यह 0 degree यह बना अंदिया 0 जड़ी second force यह बना अंदिपे minus C यह बना अंदिपे यह बना अंदिपे 2P minus A plus C जड़ा simplify करो मैं side ते समझा अंदि कोशेच करदा था नू देखो किनना अंगल है total P minus A plus P minus C यह सारे वाला angle x x जड़ेना आल आ सारा angle आप आला सारा angle किनना हो गया P minus A plus P minus C किनना हो गया है 2P minus common A plus C 2P minus A plus C दी value calculate करो वो आएगी P minus B वो आएगी P minus B so P plus B हो गया तो A बन गया अंगल P plus B यह सी calculate करना P plus B यह सी के सारे को ले वाला angle आया है ओके P plus B so then let R be resultant let R be resultant making angle यह सी के दूसी wording जड़ी आओ लिखोगे angle theta with X axis इस त्रीके तुसी wording लिखोगे so पहली force 0 बना आंदी फिर P minus C फिर P plus B होना पहला मांगे result part taking result part taking result parts पहले लूंग X axis हो आएगा R cos theta P cos 0 first angle बन दा 0 then plus P cos pi minus C then P cos pi plus B cos 0 1 then pi minus C second quadrant pi second charge होंगे थोड़ा चाइड करोंगे third charge होंगे second दे विच cos negative होंदा so minus P cos C आगया third quadrant दे विच यह third विच पहुंच गया pi ची कुछ add करांगे third पहुंच गया third विच भी cos negative होंदा so O V minus cos B value आगी so A value आगी R cos theta दी होना again होना taking result part along Y axis होना सी Y axis दे along result part लामांगे R sin theta P sin 0 P sin pi minus C pi plus B sin 0 0 plus B sin pi minus C के ना हुंदा second quadrant चे sin positive so sin C second quadrant चे अभी pi चो कुछ minus करोगे second पहुंच होगे second sin positive हुंदा यह third जी जाएगा third जी negative हुंदा so minus P sin B जेतानों trigonometry ना आंदी होवे वह भी मेरी playlist बढ़ी होई या पूरे chapter दी तुसी उस playlist दे पहुंचो मेरा चैनल खोलके तुसी playlist देखोगे पूरी trigonometry तानों plus one दी complete मिलेगी वह भी तुसी समसक दे हैं होण यह आगे आज़े साड़े को r sin theta यह show करना result end असी find करना यह show करना इदली की करना पहेगा square end add करना पहेगा सो square end add करोगे मैं उपर रफ करके उपर करदा square end add उम्मीद करदा कि तानों समझा रही होएगी square end add करांगे को सोरी में रफ कर देता की सी मेरे कॉल मैं दबारा लह देना r cos theta c मेरे कॉल रफ हो गया गलती नाल p cos 0 1 होंदा फिर इते cos c cos यह भी negative c यह भी negative c minus cos c c minus cos b c क्योंके second चभी cos negative होंदा third चभी cos negative होंदा तो एदा सी साथे कोल होन square end add करोगे ता डिको आएगा r square cos square theta plus r square sin square theta ओके यह आएगा p minus p cos c minus p cos b square plus p sin c minus p sin b यह दर square देखो p ता सारे अचे common आ रहे हैं जी आपा उन कर लांगे common p को कर लो common p हो गया common p square चाहे एदा स्केर खोल दो p square plus plus p square cos square c plus p square cos square b minus 2p square cos c minus 2P square cos square B plus 2P square cos C cos B यह एदा square हो गया open यह तोसे एदा square open करोगे P square sin square C P square sin square B हाँची पास है नहीं होना उस्तों बाद A square B square minus 2P square sin C sin B हाँची एदा square open थोड़ा simplify करने कोशेच करें कि एदर आजएगा only R square एदर भी आजएगा R square एद P square as it is इन्हों जे तुसे एड़ करो P square common sin square theta plus cos square theta होंदा वन इन्हों तुसे एड़ करोगे P square आजएगा common cos square B plus sin square B एभी आजएगा 1 क्योंके sin square theta plus cos square theta 1 उस्तों बाद की होएगा इस्तों बाद इन्हों एजएटीज लिखना पेना minus 2p square cos c cos square 2p square cos b ok 2p square common minus 2p square common बेच रहेजएगा sin B sin C minus cos B cos C इस्तों बाद की होएगा साड़े कोल minus 2p square common बाद करो पहले आएगा cos पहले आएगा cos फिर आएगा sin 2p square common cos B cos C minus sin C sin B इस्तों बाद की होएगा ok इस्तों बाद की होएगा 3p square minus 2p square cos C minus 2p square cos square B plus 2p square हाँ जी ये तन फार्मूला आंदा फार्मूला बाद गया जी cos B plus C cos A cos B minus sin A sin B ओवर आएगी फार्मूला sin A plus आफला फार्मूला cos A plus B फार्मूला तन बाद होएगा cos A cos B minus sin A sin B ये फार्मूला पहाँ आपलाई की ता उस्तों बाद P square common कर सागदे हैं जी इते रह गया 3 minus 2 cos C minus 2 cos B plus 2 cos B plus C cos B can be written as pi minus A why? why? because A plus B plus C is 180 or you can say pi so B plus C can be written as pi minus A and pi minus A cos pi minus A minus cos A so P square 3 minus 2 cos C minus 2 cos B minus 2 cos A now R की आजएगा under root under root 3 minus 2 cos A पहले लह लो minus 2 cos B minus 2 cos C सो एसाइड़ answer आगया एही असी verify करना सी so questions almost सारे सेम है पिछले question दे अंदर equal to triangle होन देन आल angle सारे 60C एथे नई सी given ते थे एथे असी angle A, B, C देना आल इटे node कर लेया तो सी alpha, beta, gamma जो मर्जी लह सकते कोई प्रॉलम नहीं but जो भी लाओ गयो ना दे सम पाई होना चाहिदा बानेटी होना चाहिदा सो एसरी के एसी questions करने या result and find कर लेया यही असी show करना सी so अगले lecture दे अंदर सी बाकी बचे होए question करांगे सो वीडियो लो लाई करना ना पूल लेयो जे सब्सक्राइब नहीं किता चैनल ता रिक्वेस्ट जा तुसी चैनल सब्सक्राइब भी कर लो चेर भी करो वीडियो तांच बात बाद जेड़ स्टूडेंट या इस लेक्चर दा फैदा उठार सकंड थैंक यू